इनको Nobel Prize for Medicine दिया गया Noble Prize for Medicine यो वो शूरा ओशीमी की से पुछा गया कि आपने ऐसी क्या छीज बनाई है कि दुनिया का सबसे बड़ा इनाम Nobel Prize आपको दिया जा रहा है तो उन्हों अने कहा कि मैंने Cancer की समभवता पॉसीबल Cancer की पॉसीबल दवा खोज लिये है तो दुनिया ने बड़ा जोर से उनका स्वागत किया कहा आपने cancer की दवा खोज ली कहा नहीं दवा नहीं लेकिन एक cure एक precaution मैंने खोज लिया है तो दुनिया ने पूछा बताईए ऐसा क्या किया जाए जिससे cancer नहीं होता तो उन्होंने कहा कि जब हम भूका रहते हैं और हमारी बॉडी के निूट्रियंट्स खतम होने लगते हैं जब हम भूका रहते हैं तो हमारे जिस्म के सड़े गले हिस्से को हमारी बॉडी खाने लगती है इसे आटो फैगी कहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके जिस्म के अंदर के गलीच हिस्सों को, सड़े गले हिस्सों को आपका जिस्म खा ले, तो आपको भूका रहना चाहिए, ये खोज मैने की है, जब बॉडी ऐसे हिस्सों को खाने लगेगी, तब कैंसर का क्वांटम या परसेंटेज कम हो जागा कहा डॉक्टर योवशूरा उशीमी, एक इनसान को साल भर में कितने दिन भूका रहना चाहिए कि उसमें कैंसर ना पाया जाए, तो उन्होंने कहा बीस पच्चीस दिन, तकरीबन नौ से दस घंटे भूका रह जाए अगर, तो उसकी बॉडी उसके हिस्सों को खा लेगी, या रसूल अल्लाह अल्यवसल्म आज समझ में आया, आपने मुमिन पर रोजे फर्ज क्यों किये, आज समझ में आया, आज